बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बच्चों, ये तीसरी जमात के लिए थर्ड उर्दू जमात थर्ड, जमात तीसरी। पेज नंबर ट्वेंटी सेवन हमने पढ़ा है और ट्वेंटी एट पढ़ाने जा रहे हैं। थोड़ा इसमें रहा। शाबाश बच्चों, निकालो पेज नंबर ट्वेंटी एट। हम तो ये जो लेसन है हमारा हमसाया, जो टॉपिक है हमसाया है हमारा सबक। इंजेक्शन दिया और दवा खिलाई। असलम की उम्मी की हालत बेहतर होने लगी। डॉक्टर ने कहा, भाभी अब घबराने की कोई बात नहीं, लेकिन कल आप अस्पताल आके खुद का चेकअप ज़रूर करवाए। हाँ, ये दवा ये दवा चार घंटे के बाद फिर लेना, मैं सुबह आके दोबारा देखूँगा। असलम ने डॉक्टर अंकल का शुक्रिया अदा किया। उसकी अम्मी अब आराम से सो रही थी। गौतम ने कहा, आप भी फीस, आपकी फीस किसको कहा आपकी फीस? डॉक्टर साहब को। डॉक्टर ने कहा, बाय बाई बाई साहब, अगर आप अपने Humsayah के लिए रात की नींद छोड़कर मेरे घर आ सकते हैं तो मैं मैं भी अकरम का हमसाया हूँ। गौतम ने कहा, ये तो मेरी यह तो मेरा फ़र्ज़ था। अगर मैं बाहर गया गया होता और मेरी बीवी बीमार हो हो जाती तो आ, क्या अकरम यही सब न करता? वैसे ये सब असलम का कारनामा है। बड़ा अक्लमंद लड़का है, आ, ये न बुलाता तो मुझे मालूम भी न होता। जब डॉक्टर डॉक्टर साहब ने उसकी अम्मी को, असलम की अम्मी को इंजेक्शन दिया और दवाई खिलाई, असलम की अम्मी की हालत बेहतर होने लगी। जब उसने दवाई भी खाई और इंजेक्शन भी लगवाया, ये है असलम की अम्मी और ये है डॉक्टर अली मोहम्मद। ये है डॉक्टर अली मोहम्मद, ये असलम की अम्मी है। इसने जब दवाई खाई, इंजेक्शन दिया उसको, तो ये मतलब थोड़ा ठीक होने लगी। आ, और डॉक्टर ने कहा इसको, भाभी घबराने की कोई बात नहीं, कल अस्पताल आना, आप आप अपना चेकअप करवाना। असलम की उम्मी बोलने लगी, हाँ, दवा चार घंटे के बाद फिर लीजिए। असलम की उम्मी को बोलती हैं कि आप ये दवा चार घंटे के बाद लेना, मैं सुबह आके दोबारा देखूँगा। ये सुबह आएगा और फिर देखेगा। डॉक्टर बोलता है उसको कि मैं सुबह आऊँगा और ये दवाई खाना टाइम पे। असलम ने डॉक्टर अंकल का शुक्रिया अदा किया। जो ये छोटा बेटा था उसने डॉक्टर का शुक्रिया अदा किया। उसकी अम्मी अब आराम से सो रही थी। उसको मतलब आराम आ गया, अब दवा खा के उसकी अम्मी को आराम आ गया। गौतम ने कहा आपकी फ़ीस? गौतम ने डॉक्टर अली मोहम्मद को कहा कि डॉक्टर साहब आपका फ़ीस क्या हुआ? डॉक्टर ने कहा, भाई साहब अगर आप अपने Humsayah के लिए रात की नींद छोड़कर मेरे घर आ सकते हो तो मैं भी अकरम का हमसाया हूँ। देखो कितने अच्छे हमसाये हैं ये, ये बहुत अच्छे हमसाये हैं, क्योंकि अकरम भी इनके साथ अच्छा चला होगा, इसीलिए ये भी मतलब उनकी मदद करने के लिए रात को निकले। गौतम ने कहा, ये तो मेरा फ़र्ज़ था। गौतम ने बोला कि ये मेरा फ़र्ज़ था क्योंकि मैं उनका हमसाया हूँ। अगर मैं बाहर गया होगा तो अकरम भी यही करेगा जो मैंने किया। वैसे ये सब असलम का कारनामा है। ये, ये दोनों बोलने लगे कि ये असलम का कारनामा, उस छोटे बच्चे का कारनामा है, ये बड़ा अक्लमंद लड़का है। उसको बोलते हैं ये बड़ा अक्लमंद लड़का है, ये न बुलाता तो मुझे मालूम भी न होता। अगर ये नहीं शाम को मुझे बोलेगा, ये रात को नहीं बोलेगा कि मेरी अम्मी बीमार है, कि मुझे पता नहीं चलेगा। ये सब उस अक्लमंद बेटे ने कहा, मतलब उसकी ये कारनामा है। इसलिए हमसाये के साथ अच्छा चलना चाहिए। आज के लिए इतना ही और कल इंशाअल्लाह फिर पढ़ेंगे।